वेलकम बैक, नमस्कार, श्वागत है आपका नेशनल क्लासेट में, आज हम एसिया के सभी देश देखेंगे, वह भी इस प्रकार से देखेंगे कि आपको याद हो जाएगा, चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम सार्क देश देखेंगे, सार्क में आठ देश हैं, सार्क में आ situation में आउट देश है, इसके बाद बढ़े चलते हैं कहां के cena में, जो rental association of south east is Asia का लिए उसे कहा जाता है, अस्वाइनкое में कौन कोन देश है तो अस्वाइन में हैं आपका MIAMAR, म्यामार, थाइलेंड, लाओश, कमबोडिया, बियतनाम, इतने है, इसके बाद नीचे है, देखिए, मलेसिया, दो तरफ है, इधर भी है, इधर भी है, मलेसिया, सिंगापूर, ब्रुनेई, ब्रुनेई के बाद नम्मर आता है, किसका, ब्रुनेई के बाद नम्मर आता है, इ हो गए सार्क में कितने देश आठ इसके बाद हमने देखा आसियान में कितने देश दस सार्क एक बार फिर से देखते हैं सार्क एक बार फिर से देखते हैं माल्दीव माल्दीव सिलंका भारत पाकिस्तान अफगानिस्तान नेपाल भूतान बंगलादेश आठ देश से हैथ कल कुना श्लिए इसके बाद फिलिपिन्स दज्द सोगे अमार थालियन लाउस कंबोडिया पैथ ना ममॉलेसिया इंड़ू नेशय और फिलिपिन्स अमिन. यान के बाद आते हैं आपके मिदल this मिदल असिया पे मिदल स्यमेंade देखाइए चाइना मंगोलीया उसके बाद रसिया उसके बाद आप का जाता है कोरिया उतरी कोरिया जापान इस प्रकार से छह देश आ जाते हैं देखिए तुर्की और रसिया रूस दोनों यूरोप में भी आते हैं और यूरोप और एसिया दोनों में आते हैं तो यूरोप इसमें भी हम काउंट कर लेते ह च्छा देश यहां पर आगे हैं इसके बाद हम देखते हैं मीडिल एसिया में कितने देश आते हैं आए देखते हैं मीडिल एसिया में पांच देश आते हैं कौन-कौन मीडिल एसिया पांच देश कजाकिस्तान किर्गिस्तान तुर्गमेनिस्तान तजाकिस्तान उजबेगिस कजाकिस्तान किर्गिस्तान तुर्कमेनिस्तान तजाकिस्तान और उच्वेगिस्तान यह फ्वांस देश आते हैं मिडिल असिया में मिडिल असिया में इसके बाद देखते हैं काकेकस देश काकेकस देश कहा जाता है किसको जार्जिया अर्मेनिया और अजर्विजन जो यहां तीन देस काकेकस देस कहा जाता है सार्क में आठ देस हमने देखा उसके बाद आसियान में देखा दस देस उसके बाद आपका इस्ट एसिया में देखें छा देस इस्ट एसिया के बाद मिडिल एसिया में पांच देस मिडिल एसिया के बाद काकेकस देस में तीन देस अब तुरकी हो गया, साइप्रस भी वहींपे है, तुरकी, साइप्रस, सिरिया, लेबनान, इजराइल, फिलिस्तिन, यहींपे है जॉर्डन, मिस्र, मिडियलिस्ट में आता है, सियम नहीं आता है लेकिन मिडियलिस्ट में आता है उसके बाद साओधी अरब, यमन, एजिप्ट को ही मिस्र का जाता है ठीक है तो यमन के बाद ओमान, ओमान के बाद यूए, यूए के बाद कतर, कतर के बाद बहरीन, बहरीन के बाद कुवेट कुवायत के बाद इराक इसको दो दो एक साथ यात करिए तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान इजराइल फिलिस्तिन जॉर्डन मिस्त या एजिप्ट साओधी अराफ यामन ओमान युए कतर बहरीन कुवायत इराक और लाश्ट में इरान इस बगार से सब ही एसिया के देश याद किये जा सकते हैं एक बार हम फिर से देखते हैं कहां कहां पर कितने कितने देश देखिए एसिया के जो सार्ग देश है जिसमें भारत है उसमें आठ देश आसियान में दस देश इस्ट एस्ट एसिया में छो देश उसके बाद हमने मिडिल एसिया में पांच देश कज क्मेनिस्टान तजाकिस्थान पुझवेकिस्थान देखा काके क कदस्ट में आर्मेनिया आजरुचान उसके बाद मेडियी लिश्ट में तृकिस्ट सैपर सियर्या लिबनान इजराईल स्ब्राइड जॉर्डन मिस्र के बाद सौधिय अरब यमन ओमान ययोई कतर बहरिन कुवायति राकिरान ये सब देखा तो यहां पे आपके सभी देश कभार हो चुके हैं एक बार फिर शेदी बात की जाए तो सभी का नाम लेने की तो देखते हैं मालदीफ से शुरू करेंगे मालदीफ सिलंका भारत पाकिस्तान अफगानिस्तान नेपाल भूटान बंगलादेस उसके बाद म्यामार थाइलेंड लाउस कंबोडिया वियतनाम फिर मलेसिया सिंगापूर बुर्नेई इंडोनेसिया फिलिपिन्स फिर चीन मंगुलिया रूस उतरी कोरिया दच्छीड कोरिया जैपान उसके बाद कजाकिस्तान किर्गिस्तान तुर्कमेनिस्त साउधी अरब यमन ओमान युए कतर बहरिन कुवेत इराक और इरान इस प्रकार से आसानी से याद कर सकते हैं देखिए आपको बाठना है पहले सार्क देश फिर आसियान देश फिर इस्ट एसिया देश फिर मिडिल एसिया उसके बाद काकेकस में तीन फिर मिडिल इस्ट तो इस प्रकार से आसानी से याद किये जा सकते हैं आज का वीडियो कैसा लागा अच्छा लगा लाइक से सब्सक्राइब कीजिए यदि इसमें कोई तुर्टी लग रही है या फिर लगता एक आको और समझ में नहीं नहीं आया या और कुछ बताया जाना चाहिए और किसी झाल झाल